हेलो बच्चों कैसे हो आप लो आप सभी ठीक हो आज आपका मैं स्वर्ड लेखन का क्लास टूंगी तो सारे बच्चे स्वर्ड लेखन की बुक को निकाले पिछली class में मैंने आपको page number 4, page number 5, page number 3, 4, 5 का मैंने आपको homework दिया था Hope आप सभी बचों ने इनको बना लिया होगा So, आज हम page number 6 को बनाएंगे यहां क्या लिखा हुआ है? बिना मात्रा वाले 4 बर्णों से के सब्द यहां क्या है? बिना मात्रा के आपके 4 बर्णों के सब दिये हैं इस workbook में आपको क्या करना है? यह क्या के पेर है? बर्गद इस तरह आप सारे को लिखोगे यह क्या है? खटमल यहां पे आप पूरे box में इसको लिखोगे यह क्या है? सलजम यह क्या है? अप इस तरह सारे को लिखोगे उपवन यह क्या है? उपवन है यह क्या है? कट हल बोल बोल के आप लोग इसको लिखोगे पेज नमबर सेवन पेज नमबर सेवन में आपका क्या है? यह कुछ वर्ट्स आपके दिये वे हैं इसको आपको सारे में लिखना है बोल बोल कर लिखना है शलजम शलजम चक चक बरतन इधर रख रख इसको आपको क्या करना है? लिखना है पेज नमबर एक यहाँ पे आपको क्या करनी है? चित्र पहचान कर खाली अस्थान के नाम लिखिए जैसे आपने पिछले पेज नमबर में सारे को बनाये हुए है तो आपको यहाँ पे दो वर्ण, तीन वर्ण और चार वर्णों से बने सब्दे बनाए है उसको आपको क्या कर दी है? लिखनी है जैसे एक आपको मैं उधारन एक्जामपल दे दू यह क्या है? बरगद तो क्या यहाँ पे होगा? इस तरह आपको लिखनी है बरगद ठीक है? इसी तरह आपको पहचान के चित्र पहचान के आपको क्या कर दी है? सब्द को लिखनी है ठीक है? सबका नाम लिखना है चित्र पहचान के क्या करना है? नाम लिखना है कोई बच्चे पीछे से चिटिंग नहीं करेंगे खुद से याद करके पहले आप पीछले वाले पेज को पढ़ेंगे देन आफ्टर उसके बाद इस पेज को आप लोग टैच कीजिएगा और चित्र पहचान कर आप इसको लिखिएगा नौ पेज नमबर नाइन पेज नमबर नाइन में क्या है यहाँ पे सी अक्छरों का करम पलट कर नमब सब बनाएन यहाँ आपका अक्छर है जो सारे अक्छर को क्या कर दिया गया है उलट पुलट कर दिया है यह आपका सब्द है इसमें आपको क्या कर दिया है सारे अक्छर को उलटा कर दिया गया है कर सिधा कर दिया है आपको उसको सिध्य टम में बनाना है PROFESSOR कैसे बनोगे एक इक्जामपल में बता जीते हो पक पक भी आपका क्या है सब्द है लेकिन उसको हमको इतनी है Sap क्या लिखायेगा सिधा करको छीखेंगे तो कई पäreorkने हैं में पलट दूं तो क्या हो जाएगा इस तरह आपको इसको बनाने है यह सारे पलटे हुए है उसको क्रम पलट कर जैसे यह पलटे उसी कहीं साब से पलटकर आपको नए सब बनाने हैं all of you understood यह आपका homework है is that clear आप यहाँ पे date लिखोगे today is your date यह आपका homework है is that clear HW today is 2 July 2020 okay HW 0207 2020 HW सारे बच्चों की workbook की books check होंगी okay जिन बच्चों ने book नहीं लिया है उनको मैं बता दना चाहते हूँ कुछ दिनों में book इस्कूल से चली जाएगी जहां से book आई थी वहाँ book चली जाएगी okay is that clear thank you